आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि सरकार की जो कोशिशें हैं वो किस तरह से आगे बढ़ती हुई नजर आ सकती हैं और इस कोशिश में मेरे साथ बेहद खास मेहमानों का खास पैनल जुड़ रहा है। परिचय मैं आपका करा दूं, मेरे साथ जुड़ रहे हैं गुंजन मिश्रा साहब, पत्रकार हैं। गुंजन जी, स्वागत आपका शो में। मेरे साथ जुड़ रहे हैं doctor Manoj Khanna, retired principal scientist IARI से। डॉक्टर मनोज, स्वागत है आपका शो में। मेरे साथ ऋषभ जी जुड़ रहे हैं, पर्यावरणविद हैं, पर्यावरण को बहुत नजदीक से समझते हैं, आज समझाएंगे भी हमको। रमन मेरे साथ जुड़ रहे हैं, नदियों को लेकर बहुत काम करते हैं, अध्यक्ष हैं भारतीय नदी परिषद के। रमन जी, स्वागत आपका हमारे शो में। तो सबसे पहले बात नदी की, जल की, पानी की योजनाओं की हो रही है, तो रमन जी से शुरुआत करते हैं। रमन जी मेरे सबसे पास बैठे हुए हैं। तो रमन जी, जो कुछ सरकार ने बजट में जल संसाधन, मां गंगा को लेके, नदी विकास को लेके, पुनरुद्धार को लेके जो कुछ किया और जो बजट बढ़ता हुआ नजर आया, फर्स्ट रिएक्शन आपका इस पे?
देखिए, वैसे तो 2014 से ही इस सरकार का नदियों पे बहुत फोकस रहा, जिसका परिणाम था कि नमामि गंगे को गठित किया गया गंगा और उसकी सहायक नदियों के पुनरुद्धार के लिए।
हम्म।
लेकिन वो लगातार आगे बढ़ रहा है। जैसे पहली बार में ही बीस हज़ार करोड़ रुपए सैंक्शन हुए थे 2014 के बाद नमामि गंगे के लिए, लेकिन अभी देखने में आ रहा है कि और पैसा नमामि गंगे को और नदियों के पुनरुद्धार के लिए दिया गया है।
हम्म।
तो इससे जाहिर होता है कि सरकार की सोच लगभग नदियों को लेकर के एक सकारात्मक है, कैसे हमारे देश की नदियां निर्मल और अविरल बहें, तो उसके लिए ये पूरी कवायद है जो कि पैसा नदियों के लिए, उसके आसपास के जल स्रोतों के लिए ये दिया गया है। मेरे हिसाब से बहुत अच्छी पहल है कि अगर हम नेचुरल रिसोर्स को लेकर के इस तरह की गंभीरता दिखाएंगे तो आने वाले भविष्य में हमको अच्छे परिणाम उसके दिखेंगे।
लेकिन रमन जी।